moongfali की ऐसे chikki चाहिए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, भले चंगे होंगे। और <laughs> मैं भी थोड़ी अच्छी हो गई हूँ, कहना चाहिए कि बोलने लायक इतनी हो गई हूँ कि फ्रैंक बोल सकती हूँ। वैसे मेरे को रात को फीवर था, दिन में भी फीवर था, अभी शाम का समय हो रहा है। मैं आप लोग को बोली थी सुबह मैं अपडेट दे दूँगी मैं कैसी हूँ, बट नहीं दे पाई। ठंड काफ़ी रहता है, मैं उठ ही नहीं पाती हूँ जल्दी, और ऊपर से फीवर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। और आज मौसम ना साफ़ हो गया है, थोड़ा सा साफ़ हुआ है, बादल पूरे हट गए हैं और बारिश भी थम गया है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, मौसम ठीक ठाक है। तो तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज मैं आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए क्या रेसिपी शेयर करती हूँ तो वीडियो देखने के बाद पता चलेगा, तो बने रहिएगा वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोबारा सब्सक्राइब मत करिएगा प्लीज़, अनसब्सक्राइब हो जाता है। तो न्यू है तो ही सब्सक्राइब करिएगा, जो सब्सक्राइब कर लिए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब मत करिएगा। सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन है, उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और फीवर था, मेरे होंठ ना काफ़ी फट गए उसकी वजह से। तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं, देर नहीं करते हैं।
तो बादाम की chikki बनाने के लिए मैं कढ़ाई गर्म होने को रख दी हूँ। आ रेसिपी अब मैं चूल्हे पे शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। तो यहाँ पे ना फली जो है उसको हम रोस्ट करेंगे। तो कढ़ाई गर्म हो गया था तो डाल दिए हैं उसमें फली। इसको इतना रोस्ट करना है कि इसके ऊपर के छिलके अलग हो जाएं और ये दो भाग में बट जाए। थोड़ा सा प्रेस करिएगा तो दो भाग में बट जाएंगे ये। तो इस तरह से इसको रोस्ट कर लेना है। थोड़ी थोड़ी देर में चलाना है इसको, या थोड़ा सा भी छोड़ेंगे ना तो ये जल जाता है। तो चलाते हुए हमको इसको रोस्ट करना है। आप लोग एक बार ट्राई करिएगा, ये moongfali वाली chikki बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है और ठंड में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और एनर्जी से भरपूर होती है। तो एक बार ट्राई करिएगा आप लोग, फिर मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करिएगा कि ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा। तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो करना बनता है, तो करिएगा ज़रूर। तो ये देखिए मेरे जो moongfali हैं वो रोस्ट हो रहे हैं। इसको थोड़ी थोड़ी देर में मैं चला के रोस्ट कर रही हूँ। अच्छे से रोस्ट करना है, जैसे कि मैं बताई हूँ कि इसके छिलके अलग हो जाएं, जलवाना नहीं है इसको। और ये देखिए मैं इसको देख रही हूँ एक बार थोड़ा सा, तो मेरे को ऐसा लगा ना कि ये थोड़े से नहीं हुए हैं। <clears throat> तो फिर मैं उसके बाद में इसको थोड़ा सा और, और थोड़ा सा रहने दी मैं, उसके बाद में इसको मैं निकाल लूँगी। आप चाहें तो छिलका ना निकालें तो पर भी अच्छा लगता है खाने में, लेकिन आप छिलका निकालते हैं ना तो पूरा वो अच्छे से वाइट वाइट दिखने लगता है। बाकी आपकी मर्ज़ी, आप छिलका निकालें ना निकालें। तो मेरे जो रोस्ट हो गए थे moongfali, तो मैं उसको निकाल ले रही हूँ। और इसको प्रेस करते हुए इसको सारे को हम दो भागों में तोड़ लेंगे। या तो आप सूती का कपड़ा ले लीजिए, उसमें फिर उसके बाद में थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। यहाँ पे घी गरम कर ली मैं दो चम्मच, और यहाँ पे शक्कर डाल दी। मैं शक्कर वाली चिक्की बना रही हूँ तो शक्कर डाली हूँ, आप गुड़ वाली बनाएं तो गुड़ डाल दें। तो यहाँ पे शक्कर डाल दी। मेरे को ना बहुत ही मीठा वाला चिक्की पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं बहुत ही कम यहाँ पे शुगर सिरप का इस्तेमाल करूँगी। तो ये देखिए ये धीरे धीरे अब मेल्ट होने लगेगा, तो हम इसको थोड़ी थोड़ी देर में, थोड़ी थोड़ी देर में नहीं, लगातार इसको हम चलाते रहेंगे। तो धीरे धीरे ये पूरा मेल्ट हो जाएगा इस तरह से। तो अब ये पूरी तरह मेल्ट हो गया, तो मैं इसमें डाल दी जो फली मैं रोस्ट करके रखी थी वो। और थोड़े से मैं ना फली को क्या की कि मैं सबको रोस्ट नहीं की थी, रोस्ट नहीं की थी नहीं, अच्छे से उसके छिलके नहीं उतारी थी, तो वैसे ही डाल दी। अच्छा लगता है इसे एक साइड से ना देखिएगा पूरा मेरा वाइट वाइट और दूसरे साइड से थोड़ा सा रेड रेड दिखेगा, तो मैं उस टाइप से लगा लूँगी। तो इसको अच्छे से इसमें सेट करना है। आप बड़ा बर्तन ले सकते हैं, उसमें घी या तेल लगा के आप रख सकते हैं। थोड़ी देर बाद ये थोड़ा सा सेट हो जाए तो इसमें कट कर लीजिए आप, जिससे कि निकालने में आसानी हो जाए। तो ये देखिए मेरे चिक्की बन के तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट खाने में। तो एक बार आप लोग ट्राई करिएगा और मेरे को अपने कमेंट के ज़रिए मेरे को बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और न्यू है तो ही सब्सक्राइब करिएगा। और क्या बोलूँ, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है ये चिक्की, तो ट्राई करना तो बनता है, एक बार ट्राई करिएगा फिर मेरे को बताइएगा। तो मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए।